Hello everyone, आज मैं बहुत जादा खुश हूँ क्योंकि मैं अपने चैनल पे एक नई सीरीज स्टार्ट करने जा रहा हूँ और इस सीरीज का नाम मैंने Weekly Tech News रखा है तो मैं आपको हर संडे को जो है शाम को 6 बजे एक वीडियो अपलोट करा करूँगा जिसमें मैं आपको पूरे हफ़ते की Tech News के बारे मैं आपको उस वीडियो में बताया करूँगा I know बहुत सारे YouTubers अल्रेडी ऐसा कर रहे हैं वो लोग हर दिन 2-3 वीडियो Tech News से related बनाते हैं लेकिन मैं important Tech News जो होती है उन सब को gather करके summarize करके आपको Sunday को शाम को 6 वजे जो है वीडियो अपलोट करा करूँगा पूरे हफ़ते की Tech News आपको उस वीडियो की थूरू दिया करूँगा तो guys आप लोग के support की मुझे बहुत जासा जरुवत है तो please comment में जो है hashtag weekly tech news लेकर मुझे support करें और मुझे बताएं कि आप लोग मेरे साथ हैं और बस आप लोगों सिर्फ इतना मुझे request है और अगर आप लोग नए हैं चैनल पे ये वीडियो पहली बार देख रहा है तो please हमारे चैनल पे subscribe भी कर दिजे ताकि ऐसी वीडियो जो है वो मैं आप तक लेकर आता रहा हूँ तो guys मेरा नाम है नमन आप देख रहा है techplusgadgets.com Let's get started तो बात करेते हैं पहली news की तो भाई पहली जो news है वो PUBG की तरफ से हमें मिल जाती है तो PUBG Lite जो है वो इंडिया के अंदर release होने वाला है बहुत ही जल्दी जो है अमें download करने को मिल जाएगा तो PUBG Lite जो है वो अल्रेडी ताइवान, बिजिंग, बांगलादे से ऐसी जगों पे अल्रेडी release हो चुका है लेकिन अब इंडिया में बहुत ही जल्दी release होने वाला है और ऐसा उन्होंने official Facebook page जो PUBG का है उसके थुरूप बताया है एक image के थुरूप कि PUBG Lite जो है वो इंडिया में coming soon लाइक बहुत जल्दी आने वाला है तो PUBG Lite का release करने का reason यह है कि PUBG PC जो है वो बहुत जादा high graphical game है जो almost जो बाखी के computer है उनमें इतने अच्छे से support नहीं करता है तो इसलिए PUBG Lite को बनाया गया है जो कम configuration वाले computer होते हैं उसके भी बहुत ही आसान तरीके से चल जाएगा और इसकी जो possibility है releasing की वो steam पे आपको 25th June से मिलने की possibility ऐसी मानी गई है तो इस महीने PUBG Lite आने की पूरी पूरे chances हमें इंडिया में लग रहे हैं तो बढ़ते हैं अगली news में तो अगली news OnePlus की तरफ से आ रही है तो भाई अभी के time पे OnePlus 7 और 7 Pro लोगबाग खरीर रहे हैं लेकिन OnePlus 60 भी काफी अच्छा option है आज के time पे भी तो भाई Amazon जो है अपनी sale start करने वाला है 10 June से उसमें आप OnePlus 60 को 28,000 रुपे में खरीच सकते हैं वो भी उनका 8 GB वाला variant तो भाई बहुती बड़ा discount आपको OnePlus 60 में मिल जाएगा तो ऐसे लोग जो OnePlus 60 खरीच सकते हैं अभी भी तो वो लोग जो है इस sale का जो है बहुत जादा फाइदा उटा सकते हैं और मैं आप लोग को एक line में बता दूँ कि भाई OnePlus 60 और OnePlus 7 में इतना कोई जादा major upgrade नहीं है तो आप लोग 28,000 रुपे में OnePlus 60 अगर खरीचते हैं तो कोई भी बुरी बात नहीं है तो इसकी जो sale है वो 10 तारिक से start होने वाली है अगली news Amazon की तरह से आ रही है तो भाई Amazon Alexa जो है वो एक major upgrade मिल सकता Amazon Alexa में Amazon जो है वो पुरी तरीके से Hindi language को Amazon Alexa में integrate करने वाला है अभी भी जो है Alexa जो है Hindi में response देता है लेकिन उस तरीके का जो है हमें response नहीं मिलता है लेकिन अब Amazon जो है वो बहुती अच्छी तरीके से integrate करने वाला हिंदी लेंग्वेज और रीजनल लेंग्वेज होती है लाइक मराथी पंजाबी इस तरीके की language को भी Amazon Alexa में हमें integrate मिल जाएगा और काफी अच्छी तरीके से हम Amazon Alexa से Hindi में बात कर सकते हैं यह जो upgrade है बहुती जल्दी जो है Amazon Alexa में हमें देखने को मिल जाएगा अगली न्यूस Samsung की तरफ से आ रही है Samsung Galaxy Note 10 रिलीज होने का टाइम आ चुका है और इनका जो releasing month होता है इन phones का वो होता है August तो भाई August जो है उसमें Samsung Galaxy Note 10 रिलीज होने वाला है और ऐसा date जो सामने निकल के आई है वो है 10th of August भाई 10 तारीक के दिन जो है Samsung Galaxy Note 10 रिलीज होने वाला है और उसके बहुत सारी leaks और specification जो है वो already बाहर आ चुके हैं और उसके उपर मैंने एक dedicated वीडियो भी बनाई है उसकी link मैंने description और i button में देखे रखिए तो आप Samsung Galaxy Note 10 की design leaks और specification leaks के बारे में जानना चाते हैं तो उस वीडियो को जाकर आप देख सकते हैं मैंने उस पर बहुत ही अच्छे तरीके से सब कुछ समझाया है तो अगली news HMD Global यानी Nokia की दरफ से है तो भाई Nokia जो है इस साल के last quarter यानी की November December में जो है अपना 5G phone release कर सकता है उन्होंने ऐसा announce गया कि 5G phone आ रहा है और ऐसा भी बताया जा रहा है कि 8.1 जो उनका अभी के time पे killer successor रहा है लाइक flagship phone रहा है तो उसी का एक upgrade version होगा ये phone जो 5G के साथ आएगा उसी के साथ साथ Realme का जो phone है Realme जो brand है वो भी अपने 5G variant को release करने वाला है इसी साल तो इस साल जो है दो और company जो है 5G के list में आ जाएगी Nokia और Realme अब देखते हैं कि सबसे पहले कौन सा phone जो है वो 5G के साथ आने वाला है तो भाई ये news बहुत ही जादा धमाकेदार होने वाली है क्योंकि बहुत सारे लोग इस चीज़ का wait कर रहे हैं क्योंकि मैं बात कर रहा हूँ MI Band 4 की तो MI Band 4 11 June को चाइना के अंदर release होने वाला है और जैसे ही चाइना में release होगा उसके कुछ दिनों बात ये band इंडिया में भी मिल जाएगा क्योंकि इंडिया में MI Band काफी जादा popular है तो MI Band 4 में बहुत ही अच्छे specification होने वाला है इसके लिए भी मैंने एक dedicated video बनाई है जिसमें मैंने इसके बारे में बताया है इसकी real specification क्या होगी इसका display क्या होगी सब के बारे में बताया है तो उसकी भी link मैं description और i button में दे दूँगा तो आप वहाँ जाके इसके बारे में जान सकते हैं एक और sale या discounts related news है वह है Poco F1 की तरफ से तो भाई Poco F1 का price अब उन्होंने 18,000 रुपे कर दिया है 17,999 तो वह आपको flip card या उनकी official website या store पे मिल रहा है तो 18,000 रुपे में आप Poco F1 खरीच सकते हैं इसका reason जो है Redmi K20 Pro क्योंकि Redmi K20 Pro जो है वह अगले महिने तक हमें इंडिया में release हो जाएगा तो भाई इसलिए उन्होंने अभी Poco F1 का price जो है 2-3,000 रुपे कम कर दिया है तो अभी भी जो है अगर आप Poco F1 खरीचना चाहते हैं तो आप 18,000 रुपे के अंदर में Poco F1 खरीच सकते हैं यह थी इस वीडियो की tech news I hope आप लोग को यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इस तरीकी tech news मैं हर अफते Sunday को 6 बजे तक आप तक लेकर आता रहूँगा तो उसके लिए आप लोग को हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करना होगा ताकि मैं आप तक हर अफते tech news लेकर आता रहूँ नीचे एक सब्सक्राइब बटन होगा उसको प्रेस कर दीजिए और सब्सक्राइब हो जाईए तो guys thank you so much for watching this video मिलते हैं नेक्स वीडियो में ततक के लिए bye bye take care and peace